तो दोस्तों आज 18 मार्च 2023 बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो चलिए एक एक करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे बहुत ही कंसिस्टेंट रिटर्न देने वाला एक कंपनी का शेयर वरुण बेवरेज लिमिटेड, जो कि पेप्सिको का फ्रेंचाइजी लेके रखा है इंडिया के अंदर। वरुण बेवरेज के ऊपर जो कि मेरा लगातार खरीदारी करने का राय था, इवन आज की डेट पे मेरा राय एकदम सेम है। लास्ट डे मार्केट के अंदर जैसे रिकवर हुआ सेकेंड हाफ में, वीवीएल का शेयर भी ऑलमोस्ट 1.28% ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। सेकेंड हाफ में रिकवर हुआ, यहाँ पे भी ऑलमोस्ट तेरह सौ बाईस रुपये पे। और देखिए यहाँ पे लगातार जो ब्रोकरेज कंपनी, लगातार जो एनालिस्ट है, इसके अंदर बाइंग का रिकमेंडेशन दिया। जैसे कि आप देख सकते हो top pick Varun Beverage can rally up to 16% से एक्सिस सिक्योरिटीज। तो एक्सिस सिक्योरिटीज की तरफ से 16% ऊपर टारगेट दिया गया है। नेक्स्ट अगर हम बात करें दोस्तों momentum pick up to 112% in one year. तो इसके पहले हमने देखा था हर साल ऑलमोस्ट 80% तो कभी 100% का रिटर्न दिया वीवीएल का share. Another 24% upside scope makes Varun Beverage a top bet. तो बेसिकली यहाँ पे जो एनालिस्ट के द्वारा टारगेट दिया लगभग 24% ऊपर, एक्सिस सिक्योरिटीज द्वारा जो टारगेट दिया लगभग 16% के ऊपर। तो आप देख सकते हो कि इस टाइप की कंपनी जो कि लगातार ब्रोकरेज ने इसको कवर कर रहा है, लगातार बाइंग करने का रिकमेंडेशन दे रहा है। आज की डेट पे बात करें, देखिए इंडिया के अंदर अर्ली समर एंट्री ले चुका है। कंपनी का जो प्रोडक्ट है मेनली जो सॉफ्ट ड्रिंक्स, और ये समर में दोस्तों बहुत ज़्यादा सेल्स बढ़ जाता है। तो जिस वजह से मेरे तरफ से भी पूरा पूरा बाइंग का रिकमेंडेशन है। बट हाँ, साथ साथ मैं आपको ये भी बोलूँगा कि आंख बंद करके इन्वेस्ट मत करना। इन्वेस्ट करने से पहले आपका हार्ड अर्न मनी है, अच्छे से इसके ऊपर एनालाइज कीजिए, अच्छे से इसके ऊपर स्टडी कीजिए खुद भी, उसके बाद ही जाके आप इसमें इन्वेस्ट करना। बाकी बात करें रिटर्न्स का प्रोफाइल तो आपके सामने ही है। लास्ट एक साल पे 110% का रिटर्न, पाँच साल की बात करें 641% का रिटर्न, तो बहुत ही कंसिस्टेंट रिटर्न देने वाला शेयर है। अब देखिए कंसिस्टेंट रिटर्न लास्ट एक साल या पाँच साल में दिया, इसका मतलब ये नहीं है कि फ्यूचर में बहुत ही कंसिस्टेंट देगा या एकदम कभी भी गिरावट नहीं होगा। कभी भी गिरावट जरूर हो सकता है, उसके लिए भी प्रॉपर प्रिपरेशन पहले से ही लेके रखिए। बट हाँ, कंपनी एटलीस्ट सेफ कंपनी है, सेल्स, प्रॉफिट ग्रोथ, रिटर्न्स का प्रोफाइल सब कुछ ठीक ठाक है, जिस वजह से मैं आपको बेसिकली यहाँ पे रिकमेंड कर रहा हूँ। नेक्स्ट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट छोटा सा कंपनी, बट कंपनी दोस्तों प्रॉफिटेबल कंपनी है, साथ साथ हाई ग्रोथ कंपनी है। तो कंपनी का नाम है Growington Ventures India Limited. Last day एक सौ चार रुपये के आसपास शेयर क्लोजिंग दिया, एक परसेंट तेजी के साथ। इसका रिटर्न्स का देख लीजिए, चौंक जाएंगे, एक महीने पे थर्टी परसेंट का रिटर्न दिया, छः महीने की बात करें सत्तर परसेंट का रिटर्न, एक साल की बात करें साढ़े सात सौ परसेंट का रिटर्न दिया, भैया चौंका के रख दिया। और मैक्सिमम रिटर्न की अगर हम बात करें आठ सौ अड़सठ परसेंट का रिटर्न दिया। तो ये रिटर्न्स मैं क्यों दिखा रहा हूँ, क्योंकि कंपनी ने कुछ टाइम पहले अपने शेयर होल्डर के लिए बोनस शेयर का अनाउंसमेंट किया, वो भी twenty four is to hundred ratio में। तो आप समझ सकते हो twenty four is to hundred ratio, इसका मतलब आपके पास सौ शेयर होना चाहिए, तभी आपको उसके साथ चौबीस शेयर एक्स्ट्रा बोनस मिलेगा। मतलब एक्स डेट के बाद आपके पास टोटल हो जाएगा एक सौ चौबीस शेयर, ठीक है। उसका एक्स डेट जो है कंपनी हाल ही में दोस्तों और एक नोटिस देके मेंशन किया। तो एज पर, अ, यहाँ पे नोटिस, तो कंपनी यहाँ पे एक्स डेट रखा ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मार्च। तो उसके अकॉर्डिंग आप अगर ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च इस कंपनी का शेयर परचेस करते हैं तभी जाके आप एलिजिबल शेयर होल्डर बनेंगे ये बोनस पाने के लिए। बाकी बात करें कंपनी प्रॉफिटेबल कंपनी है, साथ साथ देखिए छोटे कंपनी भी है। जैसे पॉजिटिव पार्ट भी है कंपनी का, नेगेटिव पार्ट भी है, दोनों तरफ ही अच्छे से आप इसके ऊपर जांच कीजिए, स्टडी कीजिए, उसके बाद इन्वेस्ट करना ना करना वो आपके ऊपर है, कंप्लीटली आपका डिसीजन। नेक्स्ट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट टाटा ग्रुप से Tata power, Tata power company limited का शेयर लगातार हमने देखा कि लगभग 200 से लेके 205 ये एक बढ़िया सपोर्ट दिया टाटा पावर की शेयर। इवन लास्ट डे भी हमने देखा कि बार बार शेयर ऊपर की तरफ जा रहा है, थोड़ा बहुत रेजिस्टेंस फेस कर रहा है 210-12 के आसपास, नीचे की तरफ 200 205 के आसपास यहाँ पे अच्छा सपोर्ट मिला, जो कि इसके पहले भी बोला था। इंपॉर्टेंट न्यूज़ दोस्तों कुछ इस तरह का है कि continue Tata power purchase plan till March 2025 in Mumbai. तो बेसिकली कंपनी इसके पहले एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट मिला था मुंबई के अंदर, जो कि पावर सप्लाई करने के लिए, उस प्लान को दोस्तों या बोल सकते हो उस कॉन्ट्रैक्ट को आगे एक्सटेंड किया, मतलब जो वहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट है उसको आगे एक्सटेंड किया 2025 मार्च तक कर दिया, जो कि बहुत अच्छी बात है। क्योंकि आज की डेट पे देखिए, ध्यान से ऑब्जर्व करना, आज की डेट पे अदानी ग्रुप के ऊपर जो एलिगेशन लाया है उसका कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव इंपैक्ट या पॉजिटिव आप बोल सकते हो कि कॉन्ट्रैक्ट जो भी यहाँ पे कंपनी को पहले उतना ज़्यादा नहीं मिलता था, बट आज की डेट पे अगर हम बात करें उसका जो स्ट्रॉन्ग कंपेटिटर था टाटा पावर, टाटा ग्रुप से, इसको दोस्तों बहुत ज़्यादा यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट आज की डेट पे मिल रहा है। अब देखिए शेयर ऊपर की तरफ मूव नहीं कर रहा है, इसके पीछे कंपनी का कोई अकेले हाथ नहीं है। ध्यान से समझना, आज की डेट पे अगर हम बात करें पूरा का पूरा यूटिलिटी सेक्टर या पावर सेक्टर आप जो भी बोलिए वो थोड़ा सा नीचे चल रहा है। अगर आप पावर ग्रिड को देखोगे, टाटा पावर को देखोगे, ठीक है, ये थोड़ा बहुत आज की डेट पे डाउन चला है। जैसे ही सेक्टरल वाइज मूवमेंट देखने को मिलेगा वैसे वैसे आपको शेयर के अंदर भी रिकवरी दिख जाएगा। बट आज की डेट पे अगर आपको इन्वेस्ट करना है, जिनको मतलब फ्रेश पोजीशन बनाना है या एवरेज करना है, उनके लिए मैं बोलूँगा एवरेज करना बढ़िया मौका है। 200 से लेकर 205 लास्ट एक साल का आप चार्ट पैटर्न उठा लीजिए। बहुत बार शेयर के अंदर गिरावट हुआ, पर जब जब शेयर गिरा तब तब हमने देखा दो सौ रुपये के आसपास ही इसको हर बार सपोर्ट मिला। एक दो बार 200 का लेवल भी ब्रेक किया था, बट नेक्स्ट डे फिर से हमें बायर्स एक्टिवेट होता यहाँ पे नजर आया और शेयर सीधा सीधा 200 के ऊपर पार पहुंच गया। तो अच्छी कंपनी है, आपके पास अगर शेयर है लॉन्ग टर्म के लिए जाइए, नहीं है तो पोजीशन बना सकते हो, बट हाँ अच्छे से सेल्फ स्टडी करने के बाद ही इन्वेस्ट करना। नेक्स्ट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट, अच्छा इसके ऊपर बहुत ज़्यादा क्वेरीज आ रहा था Astral के ऊपर कि सर बहुत पहले मैंने परचेस किया, हाल ही में आपको मालूम होगा कंपनी ने one is to three ratio में जो कि बोनस शेयर का अनाउंसमेंट किया। तो क्वेरीज इस टाइप का आ रहा था कि सर हमारे जो डीमैट अकाउंट है या पोर्टफोलियो के अंदर जो एक्स्ट्रा शेयर वो क्रेडिट कब होगा। तो देखिए एज पर सेबी रूल यहाँ पे जो रूल है नेक्स्ट पाँच से सात, मतलब जो रिकॉर्ड डेट या एक्स डेट है कंपनी का यहाँ पे बोनस के लिए फिक्स्ड, या उसके नेक्स्ट पाँच से सात ट्रेडिंग डेज, एमनी नॉर्मल वीक डेज नहीं, पाँच से सात ट्रेडिंग डेज अंदर आपका जो डीमैट अकाउंट है वहाँ पे एक्स्ट्रा शेयर क्रेडिट हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो शेयर जब मतलब यहाँ पे जो एक्स्ट्रा शेयर है वो क्रेडिट तो हो जाएगा, बट एक्स डेट यहाँ पे जाने के बाद शेयर के अंदर काफ़ी गिरावट भी देखने को मिला। जैसे कि अब आप देख सकते हो लगभग पाँच दिन की बात करें ऑलमोस्ट छः परसेंट शेयर गिर चुका है। एक महीने की बात करें तो शेयर बीच में रिकवर किया था, फिर से यहाँ पे गिरावट देखने को मिला। तो देखिए अभी आज की डेट पे बात करें तो ऑब्वियसली वेस्टर्न कंट्रीज़ के जो बैंक के अंदर लगातार कोलैप्स देखने को मिला, यूएस के बैंक के अंदर लगातार कोलैप्स देखने को मिला, तो कहीं ना कहीं दोस्तों उसका भी एक बहुत बड़ा इंपैक्ट हमें देखने को मिला Astral के शेयर के अंदर, क्योंकि इसका जो मेन प्रोडक्ट है पीवीसी प्रोडक्ट, वो बेसिकली ये कंपनी बाहर एक्सपोर्ट करता है, ठीक है। और क्योंकि आज की डेट पे ये सारी चीज़ होने के वजह से एक्सपोर्ट कम हो चुका है तो कंपनी का प्रोडक्शन डाउन हो चुका है, तो जिस वजह से बेसिकली शेयर के अंदर गिरावट देखने को मिला। आखिर अगर हम बात करें अच्छी कंपनी है, लॉन्ग टर्म में आप देख ही सकते हो कंपनी लास्ट एक साल में एज सच कोई बहुत बार रिटर्न नहीं दिया, बट पाँच साल की अगर हम बात करें तो आप देखिए सकते हो यहाँ पे लगभग ढाई सौ परसेंट का आसपास रिटर्न दिया और मैक्सिमम रिटर्न भी कंपनी का अमेजिंग है। तो आपके पास अगर शेयर है तो होल्ड करें, नहीं है तो इमीडिएटली बाई करने की जरूरत नहीं है, कुछ भी यहाँ पे अच्छा अपडेट आने दीजिए, उसके साथ साथ आपको शेयर के अंदर भी अच्छा मूवमेंट देखने को मिलेगा और धीरे धीरे आप एंट्री लेना भी शुरू कर सकते हो। नेक्स्ट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट रिलायंस इंडस्ट्री की शेयर होल्डर के लिए मैं बोलना चाहूँगा, ध्यान से सुनना। बट उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। रिलायंस के ऊपर मैं लगातार कवर किया, इवन लास्ट डे भी मैं एक वीडियो पोस्ट किया था। आज की डेट में दोस्तों कुछ ऐसा शॉकिंग डेटा बाहर आया। कैसा शॉकिंग डेटा तो देखिए, Reliance Industries share F I S ownership at six years low. तो मतलब इतना ज़्यादा सेलिंग देखने को मिला एफ I S द्वारा। तो एफ I S का जो स्टेक है, जैसे कि आपको मालूम है कंपनी का जो प्रोमोटर होता है, सबसे पहले प्रोमोटर का स्टेक ज़्यादा है रिलायंस के अंदर, उसके बाद एफ I S का, डी I S का और पब्लिक का। तो एफ I S का स्टेक जो है वो लास्ट छः या छः साल पे सबसे ज़्यादा डाउन में पहुंच गया आज की डेट पे। अब यहाँ पे देखिए मज़े की बात यह है कि बहुत सारे ब्रोकरेज कंपनीज ने भी इसको कवर किया और सबसे ज़्यादा बाइंग का रिकमेंडेशन दोस्तों यहाँ पे रिलायंस के अंदर ही दिया है। ध्यान से देखना, ये जो रिलायंस की शेयर है इसको टोटल थर्टी सेवन, सैंतीस एनालिस्ट ने इसको कवर किया। सैंतीस में दोस्तों बत्तीस एनालिस्ट इसको बाइंग का रिकमेंडेशन दिया और उसके साथ साथ जो दो एनालिस्ट है इसको होल्ड का रिकमेंडेशन दिया और बाकी जो तीन एनालिस्ट इसको सेलिंग का रिकमेंडेशन दिया। ज़्यादातर ब्रोकरेज कंपनी ने देखा या एनालिस्ट जो रिकमेंडेशन दिया है टारगेट प्राइस लगभग कोई दो हज़ार नौ सौ साठ पे, कोई कोई हमने देखा तीन हज़ार एक सौ पे टारगेट दिया, कोई अट्ठाईस सौ सत्तावन पे, तो कोई हमने देखा ये सत्ताईस सौ अट्ठाईस सौ का आसपास ही यहाँ पे ज़्यादातर टारगेट दिया। तो जो ब्रोकरेज कंपनीज है या एनालिस्ट है दोस्तों रिलायंस की शेयर को लेके बहुत ज़्यादा बुलिश हो रहा है और होना भी चाहिए। इंडिया का लार्जेस्ट इंडिविजुअल कंपनी दोस्तों इतना ज़्यादा गिर चुका है, इतना ज़्यादा गिर चुका है, इसका जो आरएसआई इंडेक्स है दोस्तों वो लगभग थर्टी के आसपास पहुंच चुका है और कहीं ना कहीं एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल के आसपास शेयर ट्रेड करा है। तो इसका मौका आपको पूरा पूरा उठाना चाहिए। अब देखिए बहुत लोग बाई करेगा, बहुत लोग बाई नहीं करेगा, मेरे तरफ से बाई करने का पूरा पूरा राय है। बाकी देखिए आप खुद अच्छे से सेल्फ स्टडी करना, एनालिस करना, एनालिसिस करना, उसके बाद ही जाके इन्वेस्ट करना, ठीक है। लास्ट एंड फाइनल अपडेट दोस्तों Deepak Nitrite. तो Deepak Nitrite के ऊपर भी बहुत ज़्यादा क्वेरीज आ रहा था, इवन लास्ट वीडियो में इसके ऊपर अच्छे से एनालिसिस करके भी दिया हूँ। तो देखिए दीपक, Deepak Nitrite के ऊपर जो इंपॉर्टेंट आज की डेट पे लेवल चल रहा है अठारह सौ का लेवल, अठारह सौ का लेवल दोस्तों लास्ट छः महीने या एक महीने का अगर आप चार्ट पैटर्न उठा के देखोगे ये लेवल पे बहुत बार सपोर्ट मिला, इवन एक दो बार तो ये लेवल के नीचे भी पहुंच गया था। देखिए सत्रह सौ के आसपास शेयर पहुंच गया था। फिर देखिए नेक्स्ट डे क्या हुआ, इसके अंदर बाइंग देखने को मिला, शेयर फिर से अठारह सौ के ऊपर आ चुका। उसके बाद देखिए फिर से गिरा, फिर देखिए नेक्स्ट डे कहाँ से कहाँ पहुंच गया। तो लास्ट एक महीने में काफ़ी अच्छा सपोर्ट लेवल है, आज के डेट में काफ़ी अच्छा सपोर्ट जोन पे शेयर मिल रहा है, तो जरूर यहाँ पे बाई कर सकते हो। बट हाँ ध्यान देना, जब तक ना केमिकल सेक्टर के अंदर कोई बहुत बड़ा रिकवरी आए तब तक आप Deepak Nitrite के अंदर कोई बहुत बड़ा अच्छा खासा रिकवरी का एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। बट हाँ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए मैं बोलूँगा जरूर जाइए, बट हाँ शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि टेम्पोररी पर्पस ये शेयर नहीं है। आज की डेट पे जो चल रहा है ग्लोबल मार्केट में लगातार रॉ मटेरियल प्राइस बढ़ जाना, उसके साथ साथ केमिकल सेक्टर में थोड़ा बहुत प्रेशराइज्ड होना, तो जिस कारण मैं बोलूँगा शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स का ये शेयर नहीं है। अगर आपका टारगेट लॉन्ग टर्म का है तो जरूर यहाँ पे आप जा सकते हो, और आपके पास अगर शेयर है तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करके मतलब यहाँ पे होल्ड करने का प्लान करना। बाकी दोस्तों इस वीडियो के वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो अपस्टॉक्स जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा।